भाई सोचो, दो हफ्ते बैक टू बैक आपकी एक बहुत प्यारी डेट हो, डेट बहुत बढ़िया गई हो, आप होटल रूम के अंदर हो, सब बढ़िया जाने वाला हो, जब घर से फोन आ जाता है बेटा घर आ जाओ जल्दी से, और आपको घर जाना पड़ता है सब कुछ छोड़ के। ये हुआ है चेल्सी के साथ दो बैक टू बैक हफ्ते, मैनचेस्टर यूनाइटेड के अगेंस्ट वन ऑल और आज आर्सेनल के अगेंस्ट वन ऑल। दो ऐसी चीजें जो सब बढ़िया जा रहा था और हमें दोनों मैच जीतने चाहिए थे, बट आखिरी मोमेंट पे नहीं जीत पाते हैं। It is there for the taking, but we just don't take it. It is very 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 sad. But let's break down break down the entire game. पूरा प्री मैच बिल्डअप में माइकल आर्टेटा, एंजो मरेस्का दोनों माइंड गेम खेलते हुए कि पता नहीं कोल पामर खेलेगा कि नहीं, पता नहीं डेक्लन राइस खेलेगा कि नहीं, दोनों के दोनों आ गए खेलने, दोनों के दोनों खेलने आ गए थे। मैंने एक्सपेक्ट भी करा था ये दोनों बकचोदी कर रहे हैं, दोनों खेलने वाले, वही हुआ। Both teams play, both players played and then twenty twenty fifth minute तक मैच काफी केजी था, दोनों चांसेस, दोनों टीम्स को थोड़े थोड़े चांसेस मिल रहे थे। ऐसा सा मैच था कि काउंटर अटैक चेल्सी का वर्सेस सेट पीसेस आर्सेनल के, यहां पे कहीं ना कहीं कुछ डिसाइड होने वाला था मेरे हिसाब से, दैट्स व्हाट आई थॉट. फिर हमें एक कॉर्नर, एक पेड्रो नेटो, कॉर्नर नहीं मतलब पेड्रो नेटो फ्लैंक से बेन वाइट का खत्म खत्म कर देता है भाई बेन वाइट का करियर इन दैट मोमेंट, इधर उधर आगे पीछे भाग के he gives this incredible cross, Malo Gusto open goal header miss करते हैं which he should have scored, and it is about that, taking chances like that. उसके जस्ट बाद मार्टिनेली को एक चांस मिलती है, रॉबर्ट सैंचेज पता नहीं कैसे सेव कर लेते हैं। फिर काय हैवर्ट्स, काय हैवर्ट्स, उस बड़ुए के बारे में जितनी गालियां दो उतनी कम है भाई। तेरी जिंदगी में एक अचीवमेंट है चेल्सी के करियर में, वो भी कि मैनचेस्टर सिटी के अगेंस्ट चैंपियंस लीग फाइनल में तूने किसी ना किसी तरह गोल मार दिया, वो भी मेसन माउंट की पास की वजह से, और तू अब चेल्सी के अगेंस्ट ऐसा एक्ट करता है that you want to just erase that from your memory. Why? What did Chelsea ever do to you? भाई घटिया, तेरे से चेल्सी फैंस फ्रस्ट्रेटेड रहते थे, तेरे से आर्सेनल फैन फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं आधा टाइम, किस बात की अकड़ है तेरे में, गमी बैर खाता रहता है हाफ टाइम पे, बेतुका आदमी गोल मारता है, ऐसे साइलेंट सेलिब्रेशन कर रहा है, साइलेंट सेलिब्रेशन कर रहा है गोल मार के। और फिर क्या हुआ, वीएआर ने बोला काय हैवर्ट्स उल्लू के फटे तू साइलेंट और पीछे निकल बिकॉज तू ऑफसाइड है। इतनी खुशी हुई थी ना मेरे को वीएआर डिसीजन में जब काय हैवर्ट्स ऑफसाइड था, भाई जस्ट डिस्गस्टिंग। निल निल जाता है हाफ टाइम पे, एंड हाफ टाइम पे मेरा फियर था the only thing that can let us down is Robert Sanchez, and it is uncanny, it is uncanny कि वो आदमी कैसे हर मैच में गोटे मुंह में ले आता है पूरे चेल्सी के फैंस के, अपने मुंह में नहीं, मतलब ऐसा नहीं होता कि हमारे गोटे सैंचेज के मुंह में चले जाते हैं, ऐसा होता है कि हमारे गोटे हमारे मुंह में आ जाते हैं because of Robert Sanchez. It is just वो आदमी भाई नियर पोस्ट, मार्टिनेली के पास बॉल आती है and he gets beaten on his near post and Arsenal are one nil up. Arsenal are one nil up because Sanchez near post पे बीट हो गया भाई। मेरी दादी, मेरी दादी, my grandmother could have saved that, my grandmother could have saved that shot, even though we could not save her, it should have been saved.
बट इट जस्ट क्या कर रहा है भाई रॉबर्ट सैंचेज, हम नहीं जीत सकते बड़े मैचेस जब तक रॉबर्ट सैंचेज हमारा गोलकीपर है। इतना खुंदक मची था ना मेरे को उस मोमेंट में जब रॉबर्ट सैंचेज ने वो मिस करा कि भाई क्या है, नियर पोस्ट पे कैसे बीट हो रहे हो तुम। बट उसके बाद एंजो मरेस्का सब्स्टिट्यूशन करते हैं, नोनी मडवेके को बाहर निकालते हैं और रोमियो लाविया को बाहर निकालते हैं, उसकी जगह आते हैं मिखाइलो मुड्रिक और एंजो फर्नांडिस। नोनी मडवेके सेल्फिश बहुत ज्यादा, वो सब्स्टिट्यूट होके टनल के अंदर चले जाते हैं, ऐसे कोई उनके सब्स्टिट्यूट, उनके कोई इंजरी की रिपोर्ट नहीं आई है, टैलेंट टनल के अंदर गए हैं, वो गुस्से में बेंच पे भी नहीं बैठे। मैं मैनेजर होता ना एंजो मरेस्का की जगह, बोलता सुन उल्लू के बैठे तू बाहर बैठ, कोई जरूरत नहीं है तेरे को दो हफ्ते में मैच खेलने की, तू स्क्वाड में ही नहीं है। अब उस तरफ राइट पे खिलाओ पेड्रो नेटो, लेफ्ट पे खिलाओ मिखाइलो मुड्रिक या जेडन सैंचो, नहीं चाहिए हमें नोनी मडवेके। वुल्व्स के अगेंस्ट हैट्रिक मार के अपने आप को फन्ने खान मत समझो। But anyway Enzo Fernandez comes on, जिसने तीन असिस्ट करे थे मिड वीक में, और आते ही आते ही he gives a pass, Pedro Neto के पास स्पेस, पेड्रो नेटो दूर से एक शॉट मारते हैं बॉटम राइट कॉर्नर में against David Raya, it is beaten, we are one all, deservedly so. भाई डेविड राया को जो बीट करा है ना, डेविड राया से मैं इतना ज्यादा इंप्रेस था पूरे मैच में, उसकी पोजिशनिंग, उसकी बॉल कलेक्शन, उसका भाई आउटफील्ड गोलकीपर बन जाता है वो, थोड़ा मैनुअल नोयर टाइप आगे आके हेडर मारता है। मिखाइलो मुड्रिक को एक बार उसने रेस में बीट करा, just David Raya incredible, but Pedro Neto का finish against Raya was just world class, भाई मजा आ गया। It is one all and that is how the match ended at one all. Arsenal को एक दो चांसेस और मिलते हैं बट वो हर बार ऑफ साइड होते हैं। barcelona से सीख के आई है चेल्सी ऑफ साइड ट्रैप कि भाई मार के दिखा दो गोल, अब ऑफ साइड हो गए। हैवर्ट्स ऑफ साइड हुए थे एक बार, शायद मार्टिनेली भी ऑफ साइड हुए थे, एंड में चांसेस मिली थी मार्टिनेली, शायद तब मार्टिनेली थे या कोई और था तब भी ऑफ साइड थे। There were a lot of offside chances that happened, but the few cons of Chelsea are that पिछले हफ्ते मैनचेस्टर यूनाइटेड लेट गई थी हमारे लिए कि आओ गोल मारो और जीत जाओ, नहीं कर पाए हम, वहां पे भी हम हगे, यहां पे भी it was there for the taking. Final third में जाके हम बैक पास करना शुरू कर देते हैं। क्यों? Why are we being so passive? इतना पैसिव होने की जरूरत नहीं है। और कोल पामर लेफ्ट पे क्या कर रहा है? कोल पामर लेफ्ट पे क्या? भाई हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स, अमेरिका की पॉलिटिक्स और कोल पामर, हिंदुस्तान की करंट पॉलिटिक्स, अमेरिका की करंट पॉलिटिक्स और कोल पामर, ये तीनों की तीनों चीजें लेफ्ट पे वेस्टेड हैं, एब्सोल्युटली वेस्टेड हैं ये लेफ्ट पे, कुछ नहीं हो पा रहा है। क्यों है कोल पामर लेफ्ट पे भाई? उसको सेंटर पे रखो, पावर में रखो उसको सेंटर के पास, ताकि वो डिसाइड कर पाए कहां से क्या करना है, and would have been better. But पता नहीं, that is just my thought. I am obviously not better than Enzo Maresca, but it should have, it he should have been there and we should have won, but it is what it is. One all खत्म होता है and we are third in the table. अगर आपने मुझे शुरू में बताया होता कि ग्यारह बारह मैच के बाद हम थर्ड होने वाले हैं टेबल में, मैं बोलता भाई बहुत बढ़िया। मगर Third, fourth, fifth, sixth, सबके 19 पॉइंट है। We are third, we are feeling third with six others. ये वाला सीन हुआ है भाई, feeling third with six others वाला हमारा सीन हुआ हुआ है। I don't know if it's good, if it's bad, but it is what it is. Third आ रहे हैं अगले हमारे। एक और अच्छी ये बात है कि हम सिटी को खेल चुके हैं, हम लिवरपूल को खेल चुके हैं, हम आर्सेनल को खेल चुके हैं, हम मैनचेस्टर यूनाइटेड को खेल चुके हैं, न्यूकासल को खेल चुके हैं, ब्राइटन को खेल चुके हैं, काफी बड़ी बड़ी टीमों को खेल चुके हैं हम ऑलरेडी। टीम जो अच्छे फॉर्म में है, नॉटिंघम फॉरेस्ट अच्छे फॉर्म में है, उनको भी खेल चुके हैं। The thing now is that अब अगले सात आठ मैचेस में जो हमारे हैं matches, we need at least 15-16 points. 16 point हमें चाहिए, 35 होने चाहिए हमारे 19 मैच के बाद मेरे हिसाब से। अगर वो होते हैं 35 से 36, 37, 35 टू 37 हमारे अगर होते हैं points, I will be very very happy. But we should have won this, we should have won last week, we should have won this week, we should have won against Nottingham Forest. ये तीन ऐसे हमारे ड्रॉज हैं जो थोड़े चुभ से रहे हैं मेरे को कि तीनों मैच हम जीत सकते थे, पर ठीक है, it is what it is. अगली तरफ यूनाइटेड वर्सेस लेस्टर में ब्रूनो फर्नांडिस इतना खुश है कि एरिक टेन हैग जा चुका है, दो गोल मार दिया भाई ने। पहला गोल बहुत बढ़िया, दूसरा गोल हेडर मार दिया भाई। पहला गोल तो खैर बहुत ही सही था, थ्रो इन आती है and Bruno Fernandes scores a great goal and then he scored a header भाई। ब्रूनो फर्नांडिस हेडर मार रहा है। उसके बाद गर्नाचो ने एक बैंगर गोल मारा, ब्रूनो फर्नांडिस का असिस्ट। रो, रूड वैन निस्टलरॉय भाई क्या बढ़िया मैनेजमेंट कर गया भाई मैनचेस्टर यूनाइटेड के लिए। At this point I am sure a lot of Manchester United fans would even say कि रूड वैन निस्टलरॉय रख लो, हमें आमोरिम की जरूरत नहीं है। टेल मी यूनाइटेड फैंस, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? आमोरिम तो आ ही रहा है, but would you at this point would have taken Ruud van Nistelrooy also? I personally would take Amorim, but Ruud van Nistelrooy ने अपना पोजीशन बहुत ही बढ़िया मेंटेन करके रखी है कि फ्यूचर में वो बन सकते हैं full time Manchester United manager. Manchester City फिर से हार गई भाई, पेप ग्वार्डियोला फिर से हार गया 2-1 to Brighton, 2-1 to fourth straight loss for Pep Guardiola. भाई पता चल गया कि रॉड्री बालों द और डिजर्व करते थे, he deserved the Ballon d'Or. 2-1 हार गई, fourth straight loss, just incredible. In the meantime दूसरी तरफ लिवरपूल अपनी अथॉरिटी स्टैम्प करते हुए 2-0 जीती विला के against. They are top of the league, 5 points clear of Manchester City and Arsenal, जो काफी लोगों की फेवरेट थी, 9 points clear from Arsenal in November. नवंबर चल रहा है और 9 पॉइंट ऑलरेडी क्लियर है लिवरपूल आर्सेनल से। चेल्सी से भी क्लियर है, बट चेल्सी को तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि टाइटल जीतेगी, अभी भी नहीं, चांस भी नहीं है, मगर आर्सेनल को तो लोगों ने कंसिडर करा था। Crazy, absolute crazy scenes have happened in the Premier League this season. मुझे लग रहा है ये प्रीमियर लीग सीजन गोल्स मारने पर डिपेंडेंट है, डिफेंस पे इतना डिपेंडेंट नहीं है, क्योंकि डिफेंस सबका थोड़ा इवन सही है। It is the attack that's going to win, because Liverpool को फर्क नहीं पड़ता, काउंटर अटैक मारती है, गोल मारती है। मोहम्मद साला कुछ ज्यादा ही इंसेन है, तो गोल मारो, डिफेंस भी करो थोड़ा थोड़ा, बट गोल मारना is more important this season मेरे हिसाब से। You the more, I mean it is inevitable, ज्यादा गोल मारोगे तो जीतोगे, मगर कई बार होता है लोग बोलते हैं defence wins you leagues, this time the attack is going to win you a league. It is my personal opinion.
बट ये था प्रीमियर लीग का वीकेंड मोटा मोटा barcelona का मैच अभी शुरू नहीं हुआ at the time of recording this, एक बारह बज के छप्पन मिनट के आसपास हुए हैं। कहाँ फ्रेम में बारह बज के छप्पन मिनट हुए हैं, आधा घंटा है barcelona के मैच में। barcelona की शायद वीडियो अलग से बनाए, मोस्ट लाइकली बनाएंगे, depends how the match goes. La Liga का एक रिव्यू टाइप का बना देंगे। And yeah that was the Premier League weekend. आप बताओ आपका favourite match of the weekend कौन सा था? Chelsea Arsenal मैच तो बढ़िया था, मतलब बढ़िया नहीं था, थोड़ा शेकी था, बट जीतना चाहिए था भाई, जीतना चाहिए था। और रॉबर्ट सैंचेज को निकालो और काई हैवर्ट्स को दो चमाटे मारो। प्लीज लाइक कर देना इस वीडियो को, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, make sure you press the bell icon ताकि वीडियो कभी मिस ना हो। Karan Singh magic को भी सब्सक्राइब कर दो। इस हफ्ते एक बहुत ही बैंगर वीडियो आने वाली है Karan Singh magic पे। I think it is my most ambitious video, तो आपका सपोर्ट चाहिए होगा उस पर, तो प्लीज जाके सब्सक्राइब कर दो उस चैनल को, मजा आने वाला है बहुत ज्यादा। And till then like, share, subscribe, see you next time. Up the Chels, whatever happens, up the Chels always.